आज हम बनाऊंगा मटर पनीर का रेसिपी। बहुत ही आसान और इजी तरीका से, बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है और खाने के लिए ज़बरदस्त लगेगा, एकदम परफेक्ट रेसिपी है। देख सकते हैं ग्रेवी पनीर कितना बढ़िया है। चलिए शुरू करते हैं आज के रेसिपी।
नमस्कार दोस्तों, Cooking with NAYAK चैनल में आप सभी को स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज के रेसिपी। वीडियो पसंद आए तो चैनल को Subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और एक कमेंट कीजिए।
मटर पनीर बनाने के लिए पहले कढ़ाई में देखिए हम ऑयल लिया हूँ, कम से कम थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी ऑयल लीजिए क्योंकि इधर हम दो किलो पनीर बना रहा हूँ। इधर देखिए थोड़ा फूल लिया हूँ, दालचीनी है, तेज़पत्ता और काला जो बड़ा इलायची होता है ना उसको भी थोड़ा डाल दिया हूँ। डाल के इसको थोड़ा सा आपको फ्राई कर लेना है। जैसे थोड़ा फ्राई हो जाए, अब इसमें देखिए जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे। जिंजर गार्लिक पेस्ट भी देखिए एक कप बॉल करीब, छोटा बॉल जो होता है ना, एक बॉल करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट हम यूज़ किया हूँ। अब जिंजर गार्लिक पेस्ट को क्या करना, अच्छा तरीका से आपको पका लेना है। पनीर का क्वांटिटी ज़्यादा है, दो के जी करीब है। इधर देखिए हम हाफ की जो हाफ किलो करीब जो प्याज होता है उसको भी पेस्ट कर लिया हूँ। अब इसको अच्छा तरीका से इसमें डाल के पकाएंगे। पहले तो आपको जिंजर गार्लिक पेस्ट को अच्छा तरीका से पका लेना है, उसका बाद में जिन ऑनियन जो पेस्ट होता है ना उसको भी डाल के अच्छा तरीका से भूनेंगे जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए। देखिए ऑयल इधर देखिए छूट चुका है। अब इसमें क्या करेंगे ना, थोड़ा सा डालेंगे मसाला, उसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे और थोड़ा डालेंगे चिली पाउडर। चिली पाउडर का जो क्वांटिटी है थोड़ा ज़्यादा है और आपका धनिया पाउडर थोड़ा उससे कम डालना है, ठीक है। जितना चिली पाउडर डाले उससे थोड़ा सा कम आप धनिया पाउडर डालें और इसको अच्छा तरीका से भून लीजिए। ड्राई मसाला जो होता है ना, पहले आप भून लेंगे, उसका कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा और मसाला का जो फ्लेवर वो भी बहुत अच्छा आएगा। और जब बनाएंगे ना करी बहुत ही बढ़िया बनेगा। इसके लिए पहले आप मसाला डाल लीजिए और इसको थोड़ा ड्राई होने देगा, अच्छा से इसको पकाते रहिए। ये देखिए ड्राई हो चुका है मसाला, बहुत ही अच्छा तरीका से भून भी चुका है। अब इसमें डाल देंगे टमाटर का पेस्ट है। जब बड़ा साइज का जो टमाटर था पाँच पीस करीब था, उसको अच्छा तरीका से पेस्ट कर लिया हूँ। अब पेस्ट को डाल के अच्छा तरीका से पकाएंगे। और ग्रेवी आपको जब तक पकाना है, ऑयल जब तक सेपरेट ना निकले तब तक आपको इस तरह से भूनते रहना है मीडियम फ्लेम गैस में। ये देखिए थोड़ा थोड़ा जो ऑयल देखिए छूटना शुरू हो गया। अब इसमें डालेंगे काजू पेस्ट। काजू पेस्ट इधर हम यूज़ किया हूँ, कम से कम 50 ग्राम करीब काजू है। उसको आपको बॉयल कर लेना है, पहले बॉयल करके इसको अच्छा तरीका से पेस्ट कर लेना है, ठीक है। बॉयल करके ये काजू हम पेस्ट कर लिया हूँ। अब इसको डाल के अच्छा तरीका से भूनना है। ग्रेवी देखिए बहुत ही बढ़िया और एकदम बहुत ही अच्छा। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। अब इसमें डालेंगे ना कस्तूरी मेथी। कस्तूरी जो मेथी डालने से क्या होता है ना, आपका कोई भी करी में आप डालिए उसका फ्लेवर ही चेंज हो जाता और बहुत ही अच्छा लगता है खाने के लिए। इसके लिए आप कभी भी बनाएं तो थोड़ा कस्तूरी मेथी यदि ऐड कीजिए, उसमें बहुत ही अच्छा खुशबू आता और खाने के लिए भी बहुत ही बढ़िया लगता है।
ग्रेवी देखिए मेरा इधर पक रहा है और भी इसको ग्रेवी को पकाना है। तब तक देखिए पनीर देखिए हम इस साइज़ में कट कर लिया हूँ क्यूब में। थोड़ा थोड़ा बड़ा साइज़ में देखिए पनीर इधर हम कट कर लिया हूँ। अब देखिए ग्रेवी भी इधर अच्छा तरीके से पक रहा। ग्रेवी थोड़ा पक चुका है। अब इसमें क्या करना है, ग्रीन पीस डाल देंगे। ये देखिए जो हरा मटर बोलते हैं इसको भी डाल देंगे, क्योंकि पनीर डालने से पहले ना ग्रीन पीस डाल के इसको अच्छा तरीका से पकाइए, क्योंकि पनीर का साथ मत इसको मत डालिए, पहले ग्रीन पीस डाल लीजिए, उसका बाद आपको पनीर डालना है। अब इधर देखिए ग्रीन पीस पक रहा है। अब इसमें क्या करेंगे ना, पनीर को फ्राई कर लेंगे। पनीर देखिए तेल जो है मेरा थोड़ा ज़्यादा गर्म भी है और पानी भी था, इसके लिए बहुत ज़्यादा उछल रहा। इसके लिए क्या करेंगे ना, थोड़ा सा स्लो मीडियम फायर में आप फ्राई कीजिए। और पनीर को फ्राई करने का पहले क्या करना आपको, हल्दी पानी आपको बनाना है। जो हल्दी पानी होता है ना, इसको पहले से आपको मिक्स करके इस तरह से रखना है। अब पनीर फ्राई करके पानी में डाल दीजिए। एक तो पनीर सॉफ्ट आपका बनेगा और आपका क्या ना कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा। इस तरह से हल्दी पानी क्या ना क्या ना पहले आपको बना के रखना है। और इसको अच्छा तरीके से मिक्स करके कम से कम दस मिनट तक छोड़ दीजिए पानी में। ये देखिए पनीर देखिए कितना बढ़िया कलर है और बहुत ही सॉफ्ट है, अच्छा भी फ्राई हो चुका है। और ये देखिए मेरा जो ग्रीन पीस भी अच्छा तरीके से भून चुका है। अब इसमें क्या करेंगे ना, आपको पानी डालना है। जो हिसाब से आपको ग्रेवी बनाना है वही हिसाब से आप पानी ऐड कीजिए। थोड़ा सा पानी डाल करके इसको अच्छा तरीका से पकाइए। ग्रेवी देखिए पूरा अच्छा तरीका से बन के रेडी है। कितना बढ़िया देखिए ग्रेवी बना हुआ, पूरा परफेक्ट ग्रेवी है। जैसे ही ग्रेवी आपका इस तरह से पक जाए, अब इसमें क्या करेंगे ना, आप पनीर को डालना है। ये देखिए ऑयल भी कितना ऊपर आ चुका है, पूरा एकदम ग्रेवी एकदम परफेक्ट रेडी है। अब पनीर को आपको इस तरह से डाल देना है और अच्छा तरीका से इसको मिक्स कीजिए। मटर पनीर इस तरह से एक बार बना के देखिए, हम गारंटी देता हूँ बहुत ही आपको अच्छा लगेगा और पूरा परफेक्ट बनेगा। अब इसमें क्या करना, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और ऊपर से धनिया पत्ता इसमें डालना है। गरम मसाला इधर मेरा खुद का बना हुआ, कोई रेडीमेड नहीं है। ये गरम मसाला देखिए थोड़ा सा एक चम्मच करीब मार देंगे ऊपर से और ऊपर से हरा धनिया पत्ता डाल देंगे। ये देखिए मटर पनीर जो बनकर रेडी है। आशा करता हूँ आज का जो रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कीजिए। ये देखिए मटर पनीर कितना बढ़िया और ज़बरदस्त ग्रेवी भी आप देखिए कितना बढ़िया बना हुआ है। ये देखिए ग्रेवी, एक बार ये सर्दी का मौसम है, बना के खाइए, अच्छा लगा तो एक से प्यारा सा कमेंट कीजिए। फिर मिलेंगे ऐसे मज़ेदार और नए नए रेसिपी के साथ में।